जब कुंडलिनी जागृत होने लगती है तो पहले व्यक्ति को उसके मूलाधार चक्र में स्पंदन का अनुभव होने लगता है। फिर वह कुंडलिनी तेजी से ऊपर उठती है और किसी एक चक्र पर जाकर रुकती है, उसके बाद फिर ऊपर उठने लग जाती है। जिस चक्र पर जाकर वह रुकती है, उसको वह उससे नीचे के चक्रों में स्थित नकारात्मक ऊर्जा को हमेशा के लिए नष्ट कर चक्र को स्वस्थ और स्वच्छ कर देती है। एक सूत्र याद रखें, अनुभव जितना भी गहन होगा उतने ही श्रम और साधन की जरूरत महसूस करेगा।
ओशो ने बताया, जिस साधक की कुंडलिनी शक्ति जागृत हो जाती है, उसमें अनायास रूप से अद्भुत अलौकिक शक्तियां आ जाती है। ऐसी स्थिति में वह रहस्यमय विद्याओं का ज्ञाता हो जाता है अथवा वह जिस देवी देवता की सिद्धि करना चाहता है वह उसे शीघ्र मिल जाती है। ऐसे साधक में काम, क्रोध, मोह, लोभ और अहंकार का नाश हो जाता है। ओशो ने बताया, निर्धारित करने के लिए पहला कदम कि क्या आप कुंडलिनी जागरण का अनुभव कर रहे हैं, अपने आप से जांच करना है। यदि आप देखते हैं कि आपकी इंद्रियां तेज हो गई हैं, झुनझुनी या अन्य संवेदनाएं महसूस होती हैं, या आध्यात्मिक मुक्ति जैसे आनंद या दर्शन की भावनाएं साझा करते हैं, तो यह एक संकेत हो सकता है कि आपके भीतर ऊर्जा जागृत हो रही है। इसका उद्देश्य आपकी कुंडलिनी ऊर्जा या शक्ति को सक्रिय करना है। यह एक आध्यात्मिक ऊर्जा है जिसके बारे में कहा जाता है कि यह आपकी रीढ़ के आधार पर स्थित होती है। चूँकि कुंडलिनी योग इस ऊर्जा को जागृत करता है, इसलिए यह आपकी जागरूकता को बढ़ाता है और आपको अपने अहंकार से आगे बढ़ने में मदद करता है। कभी-कभी अभ्यास को जागरूकता का योग भी कहा जाता है।
ओशो ज्ञान कुंडलिनी जागरण के लिए अपनी आंखें बंद रखते हुए अपनी दृष्टि को अपनी भौहों के बीच अपने माथे के केंद्र में रखें। एक मंत्र का प्रयोग करें। मंत्र जो आपका ध्यान केंद्रित करने में मदद करते हैं, कुंडलिनी ध्यान का एक महत्वपूर्ण घटक है। इसमें आमतौर पर पवित्र भारतीय भाषा गुरुमुखी में मंत्र शामिल होते हैं, जैसे ओम का उच्चारण अपने अंदर रखे और सतत प्रयास से आपको शस्त्रार्थ तक आपकी ऊर्जा जरूर जाएगी। ओम आप सबका मंगलमय हो, आप सब हमें आशीर्वाद दे, चाहे कुछ कुछ भी हो मैं हूँ, यही ओशो ने कहा था।
ओशो भगवान रजनीश ने ध्यान की विधि बताई थी। इन दो बातों का ध्यान रखना होगा, सजग रहना, विशेषतया श्वास की शुरुआत व अंत के बीच के अंतराल के प्रति। उस अंतराल का अनुभव है आप, आपका अंतरतम केंद्र, आपका अंतस। और दूसरी बात, गिनते जाएं परंतु दस से अधिक नहीं, फिर एक पर लौट आएं और केवल भीतर जाती श्वास को ही गिनें। इनसे सजगता बढ़ने में सहायता मिलती है। और जो करे होश के साथ करे।